जैसा कि दोस्तों आपने हमारा थंबनेल देखा, इसी प्लान को आज हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसका साइज़ है 25 क्रॉस थर्टी। हमारे सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन कर रहा हूँ और यहाँ पर आपको चार बेडरूम मिलते हैं, साथ ही साथ लेटरिन, बाथरूम, किचन और स्टेयर्स की व्यवस्था भी मिल जाती है। बहुत ही बेहतरीन प्लान है। एक जो बेडरूम है वो एक बरामदा आप बोल सकते हैं, अगर गांव से बिलोंग करते हैं। आप शहरों में भी एक आवश्यकता पड़ती है ओपन स्पेस की, जहाँ पर आप अपनी पार्किंग वगैरह कर सकते हैं। तो इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे 25 क्रॉस थर्टी का।
दोस्तों ये पूरा मॉडल है 25 क्रॉस 30 का, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये पूरा देखिएगा, इसका फ्रंट एलिवेशन है, फ्रंट सामने से आप देख पा रहे हो डिजाइनिंग वगैरह, ये इसका आप गेट देख पा रहे होंगे, मेन डोर ये ये है। और यहाँ पर आप कार पार्किंग की व्यवस्था भी है, साथ साथ आपको फ्रंट में बेडरूम या गेस्ट रूम मिलता है। और ये बेहतरीन से आपकी रेलिंग का डिज़ाइन जो मैंने ऊपर दिया है, यही आपके घर को और भी बेहतरीन और सुंदर बनाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये स्लोप है जहाँ से अपनी फोर व्हीलर को आप पार्क करेंगे, अंदर ले जाएंगे। तो ये तो फिलहाल इसका दोस्तों फर्स्ट फ्लोर है और चारों तरफ बाउंड्री वगैरह में क्रिएट किया है। तो इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले इसमें आपको तीन बेडरूम मिल जाते हैं, कार पार्किंग मिल जाती है, स्टेयर्स, लेटरिन, बाथरूम, किचन वगैरह सब कुछ मिलने वाला है। तो चलो आज इस मॉडल को डिस्कस करेंगे। बहुत ही बेहतरीन प्लान जो मैंने क्रिएट किया है। हालांकि इसका मैं ग्राउंड फ्लोर सिर्फ क्रिएट किया है, तो ग्राउंड फ्लोर डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसे दोस्तों आप ग्राउंड फ्लोर पर आते हैं तो ये देखिएगा इसका पूरा लुक, आप ये मेन डोर है जहाँ से एंट्री करेंगे, साथ ही साथ ये पूरा आपका एक रूम है। और यहाँ से आप जैसे पहुँचते हैं तो सबसे पहले आपको कार पार्किंग की स्पेस और स्टेयर्स मिल जाती हैं, उसी के नीचे आप कार पार्किंग कर पाएंगे। इसीलिए स्टेयर्स को मैंने दो जगह से मोड़ा है जिसमें आपको कार पार्किंग के लिए अच्छी सी जगह मिल जाए। साथ साथ आपको फ्रंट में एक ये देखिएगा आपको रूम मिल जाता है जिसको आप guest as a guest room इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें टीवी वगैरह आप लगा सकते हैं, जिसका डोर मैंने यहाँ से दिया है, साथ साथ एक डोर बाहर से भी दिया और विंडो भी दिया। अगर आपका रिक्वायरमेंट नहीं है इस डोर का तो आप ना दें, फिलहाल आप विंडो ज़रूर दें जिसमें वेंटिलेशन का प्रॉब्लम ना रहे। और एक मैंने अंदर से भी डोर दिया है। जैसे आप अंदर जाते हैं तो सबसे पीछे आपको दो बेडरूम मिल जाते हैं, देख पा रहे हैं दोनों बेडरूम के दरवाजे हैं वो साइड से हैं और बीच में आपको आपका लेटरिन और बाथरूम मिलता है, दोनों कंबाइंड। और ये आपकी मिल जाती है किचन। इस वाले बेडरूम के लिए मैंने यहाँ पर आपको एक विंडो भी दिया है जिसमें वेंटिलेशन की प्रॉब्लम ना हो। और यहाँ पर इस वाले रूम के लिए ये वाला डोर है और इस रूम के लिए ये डोर है। सामने आपका लेटरिन बाथरूम, साइड में आपका किचन और यहाँ पर आपकी स्टेयर्स, फ्रंट में आपका बेडरूम और विद कार पार्किंग। तो बहुत ही बेहतरीन प्लान 25 बाई 30 का ये आपने पूरा देखा। और जैसी भी आपकी रिक्वायरमेंट हो उस अकॉर्डिंग आप थोड़ा मॉडिफाई भी कर सकते हैं इस प्लान को, वो आप पे डिपेंड करता है। तो ये तो इसका हो गया फर्स्ट फ्लोर। अब बात करते हैं दोस्तों फर्स्ट फ्लोर, ये तो इसका ग्राउंड फ्लोर था और फर्स्ट फ्लोर की बात कर लेते हैं। तो उसके लिए आपको मैं ले चलूँगा यहाँ पर। तो देखिएगा फिलहाल फर्स्ट फ्लोर पर मैंने सिर्फ रेलिंग डिज़ाइन किया है जो कि एक बेहतरीन लुक आपके घर को देती है। रेलिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, जैसी आप रेलिंग बनवाएंगे आपके घर का लुक वैसा ही क्रिएट हो जाता है। क्योंकि घर में और अगर या तो फिर आप एक्स्ट्रा वर्क कराएं तो बेहतरीन लगता है, या रेलिंग से भी अपने घर को बहुत ही सुंदर बना सकते हैं, जैसे कि आप खुद ही देख पा रहे होंगे।
घर तो नॉर्मल ही है, लेकिन अगर आप रेलिंग अच्छा से डिज़ाइन करवाते हैं तो आपके घर को बेहतरीन एक लुक मिलता है। तो चारों तरफ मैंने रेलिंग सिर्फ बनाई है और कुछ क्रिएट नहीं किया है, सिर्फ ग्राउंड फ्लोर ही रिक्वायरमेंट था। तो वीडियो जैसा भी आपको लगा हो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें।
अगर आप दोस्तों हमारी सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं, पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं, तो आप हमारे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसी नंबर पर आप हमें कांटेक्ट करें, आपसे बात की जाएगी, आपका जो भी रिक्वायरमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग आपका House Plan किया जाएगा और आपसे वहाँ पर नॉमिनल सी फीस ली जाती है। तो नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में, आप मुझे वहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये वीडियो जैसा भी आपको लगा हो हमें कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.